हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी tikis, फिर से आ गई कुछ fashion related tips and tricks के साथ। ये जो मेरे साथ हैं स्वरूपा, इनको कहीं पार्टी में जाना था तो इनके हाथ जो लगा जो बन पड़ा वो उठा के लेके आ गए मेरे पास तैयार होने के लिए। तो उनके कुछ fashion मिस्टेक्स को हमने किस तरह से hide करके उनको तैयार किए, वही छोटी सी चीज़ आज आपसे शेयर करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट वीडियो की तरफ चलते हैं, वीडियो में बने रहिए। हाँ तो फ्रेंड्स, सबसे पहले इनका ब्लाउज़ देखिए। इनका साइज़ है थर्टी टू, लेकिन वो लेके आए थे थर्टी सिक्स का ब्लाउज़, जो कि उनका माँ का होगा शायद। आ, टेलर को दिए थे बोल रहे थे, लेकिन सिर्फ हाथ का साइज़ ही ठीक है, बाकी जैसे का तैसा था। तो हमने देखिए खींच के चारों तरफ तो ढीला है, खींच के हमने बड़ा सेफ्टी पिन से अंदर की तरफ से सेट कर लिया ब्लाउज़ को। तो हमने इस तरह से सेट कर लिया। लेकिन साड़ी का क्या प्रॉब्लम है, उनको पल्लू खुला पल्लू छोड़ के पहनने का मन था, लेकिन हम पहन नहीं सकते हैं। ब्लाउज़ का कुछ इस तरह का हालत है। जैसे भी हो हमें पल्लू में प्लीट डालते हुए सामने की तरफ ब्लाउज का पोर्शन जो है hide करना होगा। अभी देखिए उनका और एक fashion मिस्टेक किए था कि वो ब्लैक कलर का पेटीकोट लेके आए थे, वही ब्लैक कलर का पेटीकोट ही पहने हैं ये अभी। उनका नाइट पार्टी था, इसीलिए किसी भी तरह काम चल गया। पहनावा कुछ हमने ऐसा रखा कि hide हो गया, लेकिन डे पार्टी होता तो कंफर्म ये पकड़ में आ जाता। आप जितना भी hide करने की कोशिश करो, लेकिन आपकी fashion मिस्टेक्स पकड़ में आ जाता। अभी फ़िलहाल साड़ी के पहनावे की तरफ चलते हैं। देखिए ये हाफ एंड हाफ साड़ी है, लहंगा पैटर्न का साड़ी है। तो हाफ तो शिफॉन है और पल्लू वाला हिस्सा जो है मार्बल शिफॉन है। तो ये खुले पल्लू में बहुत अच्छा लगता, बट प्रॉब्लम यही है कि बिल्कुल से हम खुले पल्लू अभी छोड़ नहीं सकते ब्लाउज की वजह से। इसीलिए हमेशा मैं कहती हूँ ब्लाउज़ की तरफ खास ध्यान देना चाहिए। सबसे पहले तो मैंने पेटीकोट को hide करते हुए पीछे वाला हिस्सा छोड़ के कमर के आगे वाले हिस्से में मैं लहंगा पैटर्न में ही साड़ी को बड़ा बड़ा प्लीट डालते हुए पहना दिया। और उसके बाद नॉर्मल तरीके से जैसे घुमा के साड़ी को लाते हैं और पल्लू के तरफ प्लीट बनाते हैं, उसी तरह प्लीट बना के पिन अप कर दिया। अगर फ्रेंड्स आप लोगों को मेरा वीडियो देखना अच्छा लगता है और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी के अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और लाइक के साथ कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा, ताकि मुझे पता तो चले मेरे सफ़र में और कौन-कौन मेरे हम सफ़र हैं। देखिए इनका पिन से अच्छे से सेट हो गया। अभी सामने के तरफ मैं थोड़ा अच्छे से सेट कर रही हूँ, बाद में सेट करेंगे पिन से, अभी फैला रही हूँ थोड़ा। और पीछे की तरफ मैं दिखाती हूँ आपको पीछे की तरफ क्या करना है।
हाँ, तो ये देखिए, तो सामने की तरफ तो हमने प्लीट डालते हुए, बड़ा बड़ा प्लीट डालते हुए लहंगे पैटर्न में पेटीकोट को hide कर लिया। तो इसको भी पीछे के तरफ से भी जितना हो सके, कोई कोई ऐसे पहनते हैं तो हम ऐसे भी स्टाइल कर सकते थे, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है, हमें पेटीकोट को छुपाना है। तो जितना हो सके साड़ी का लेयर हमें लेयर बाय लेयर पीछे की तरफ भी अच्छे से सेट करना है। तो हम कुछ इस तरह से पहनेंगे, क्योंकि वो पिंक कलर का एक लेयर हमें यहाँ पे लेके पिन से सेट कर देंगे। दो लेयर हो गया और ये वाला तीसरा लेयर हम इस तरह से सेट करेंगे। इस तरह से पीछे भी हमारा साड़ी का तीन लेयर हो गया। तो आपको इतना ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है कि पीछे शायद ब्लैक कलर का कुछ शो ऑफ होता होगा, तो ऐसा कुछ नहीं दिखने वाला। तो इस तरह से हम पॉलिश look दे देंगे साड़ी को। देखिए इस इस तरह से हमने सेट कर लिया पिन से। जितना हो सके पिन से सेट करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि उसमें आप काफ़ी सिक्योर फील करोगे कहीं पे भी जाओ। हाँ, ये ज़रूर है कि पार्टी अटेंड करके आने के बाद भी आपको बहुत ध्यान से ही पिन सारा खोलना होगा, नहीं तो कहीं कहीं आपको लग सकता है। अभी देखिए सामने के तरफ भी प्लीट्स को हम सेट कर लेंगे, क्योंकि ऐसे छोड़ने में थोड़ा बिखरा हुआ लगता है, पॉलिश look नहीं आता है। तो हम कुछ इस तरह से ज़्यादा नीचे तो हम पल्लू ला नहीं सकते हैं, क्योंकि ब्लाउज को छुपाना ज़रूरी है। उसका स्टिचिंग वगैरह भी कुछ इस तरह से हुआ है कि वो लाइन वगैरह दिखना अच्छा नहीं लगता है, तो हमें hide भी करना है और थोड़ा पॉलिश look भी लाना है। तो हमें आ, कुछ इस तरह से देखिए मैं यहाँ पे पिन से सेट कर लूँगी अंदर की तरफ से। एक को मैंने छोड़ दिया है ऊपर का, तो थोड़ा सा ऊपर छोड़ा है और बाकी को पकड़ के कुछ इस तरह से पहना दिया है। बहुत सुंदर लग रहे थे स्वरूपा। चलिए, और एसेसरीज वगैरह आपकी मर्जी, जो आप पहनना चाहो। Okay, bye friends.